सल्मान खान की फिल्म टाइगर जिन्दा है बॉक्स ओफिस पर दुआनदार कमाई कर रही है बाहु भली दोग के बाद ये साल की सबसे बड़ी ओपनिंग फिल्म बन गई है टाइगर ने छटवे दिन यानी बुद्वा को 18 करोड रुपे की कमाई कर ली है फिल्म ने छे दिनों में 190 करोड की कमाई कर ली है फिल्म ने शुक्रवार को 34.10 करोड शनिवार को 35.30 करोड रविवार को 45.5 करोड सुमवार को 36.54 करोड और मंगलवार को 21.60 करोड रुपे कमाई थे फिल्म क्रिटिक्स को उम्मीद है कि रिलीज के साथवे दिन फिल्म 200 करोड के कलब में शामिल हो जाएगी टाइगर जिन्दा है देश ही नहीं बलकि वदेश में भी तावर्तोड कमाई कर रही है सुमवार तक फिल्म ने ओवर्सीज 54 करोड की कमाई कर ली थी बता दें कि कल ही सल्मान खान ने अपना 52 वां बर्थडे सेलिब्रेट किया था सल्मान ने जो केक काटा उसमें भी टाइगर जिन्दा है की जलक दिखाई दी सल्मान के बर्थडे के साथ फिल्म की सकसे इस पार्टी भी सेलिब्रेट की सल्मान ने ये पार्टी अपने पनवेला फार्म हाउस पर रखी थी इस पार्टी का एक वीडियो सामने आया है इसमें सल्मान अपने गाने बेबी को बेस पसंद है पर डांस करते नजर आए सल्मान ने ये भी कहा कि उनकी फिल्म कट्रीना कैपी की वज़े से हिट हुई है